हेलो स्टूडेंट्स, मैं बीपी सिंह आज आपके लिए Surface Integral का सेकंड लेक्चर लेके आया हूं। फर्स्ट लेक्चर में मैंने आपको Surface Integral डिफाइन किया था और दो क्वेश्चन दिए थे। आज मैं एक क्वेश्चन Surface Integral का दूंगा, फिर आपको वॉल्यूम बताऊंगा, वॉल्यूम ऑफ इंटीग्रल, और उस पर भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कम से कम एक या दो क्वेश्चन जरूर दूंगा। तो चलिए देखते हैं Surface Integral का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, और आपने लेक्चर फर्स्ट Surface Integral का जरूर देख लिया होगा। आइए, ये लेक्चर 2 है और इसका क्वेश्चन नंबर 2। तो क्वेश्चन नंबर 2 और ये लेक्चर 2 है सरफेस का। If f equal 2yi minus 3j plus x square k and S is the surface of parabola cylinder y square equal to 8x in the first octant bounded by the plane y equal 4 and z equal 6, then evaluate double integration f dot n ds। तब हमारे पास यहां पहले क्या क्या दे रखा है और सिलेंडर है, इसका डायग्राम कैसे बनता है वो जरूर आपको पता होगा, लेक्चर फर्स्ट दोबारा बताऊंगा। सॉल्यूशन, एक तो हमें यहां f given है 2yi minus 3j plus x square k। एक ये हमें फाई गिवन है, इसे फाई से डिनोटेड करेंगे, ऐसे ले लो 8x minus y square equal to 0। सबसे पहले मुझे n निकालना है, तो उसके लिए निकालना होगा डेल फाई। x के रेस्पेक्ट करेंगे तो यहां 1, तो यहां i आता है, y के रेस्पेक्ट करेंगे 0 माइनस के 2y यहां j आता है। अब हमको चाहिए n cap, और n cap होता है मेरे बच्चों del phi upon del phi का कैप, और डेल फाई कितना है 8i minus 2yj upon 16 8 8 64 4 प्लस के 4y square. यहां से ये 4 निकल आएगा तो बाहर 2 निकलेगा और 2 से ये ऊपर कितनी बार कट जाएगा, 4i minus yj upon यहां 16 रह गया प्लस के y square, ये आपका n cap आ गया। अब हम निकालेंगे f dot n cap. F dot n cap, F कहां है आपका, ये रहा 2yi minus 3j plus x square k। N cap कहां है, 4i minus yj upon under root के अंदर 16 प्लस वाई स्क्वायर। तो i की डॉट i के साथ होगी तो 4 2 जा 8y, j की डॉट j के साथ होगी माइनस माइनस प्लस 3y, k इसमें है नहीं तो 0 हो जाएगा, अपॉन 16 प्लस वाई स्क्वायर। कहने का मतलब 11y upon 16 plus y square, ये आपका बना f dot n cap. अब हमें इस ds की वैल्यू जरूरत है, तो सिलेंडर कहां बनता है, सिलेंडर और स्फीयर के लिए बता रहा हूं, प्लेन के लिए अलग ऑकेंट बनते हैं, फर्स्ट क्वाड्रेंट, सेकंड और थर्ड। तो यहां ये सिलेंडर के लिए यहां जेड होता है, तो यहां वाई तो इधर एक्स। सिलेंडर हो या स्फीयर हो तो सिलेंडर इसके पैरेलल होता है यूं। तो हमें ये वाई जेड में यहां आई होगा तो I dot N चाहिए, तो ds जो निकलता है इस पर क्या बनता है, dy into dz, और dy dz से जो परपेंडिकुलर x है इसका जो वेक्टर है i, i dot n होता है। अगर इधर होता तो dz dx upon j dot n होता, ये होता तो dx dy बटे k dot n होता। ये लेक्चर 1 में समझा चुका हूं आपको अच्छी तरह। अब मुझे I dot N और चाहिए, ये कैसे निकालूं, ये रहा मेरे पास n और यहां मैं निकाले देता हूं I dot n cap. अगर i की इसमें मल्टीप्लाई हो तो I dot I का मान 1, तो यहां आएगा 4, यहां हो जाएगा 0 अपॉन 16 प्लस वाई स्क्वायर। हमारे पास सब कुछ पता है, I dot N पता है, f dot N पता है और ds dy dz होता है। तो चलिए अब हम क्या जानते हैं, we have double integration S f dot n ds equal double integration f dot n ds को आप लिखेंगे सिलेंडर के लिए dy dz upon I dot n। तो S f dot N आपके पास कहां है, f dot N ये रहा, ये वाला f dot N आया 11y upon 16 plus y square dy dz, I dot n आपके पास ये रहा 4 अपॉन 16 प्लस वाई स्क्वायर। सब कुछ मैंने लिखा है ईमानदारी से, कहीं कोई परेशानी नहीं है। इस वाले टर्म से ये कट गया, 11 अपॉन 4 तो बाहर आ गया। अब लिमिट लगाएंगे और यहां बचा y, dy और dz। यहां ओरिजिन सारी लिमिट 0 to y, 0 to x, 0 to z होंगी, लेकिन यहां dy dz है तो 11 अपॉन 4, y की लिमिट कितनी है, 0 से लेकर 4 दे रखी है, Z की लिमिट 0 से लेकर कितनी है, 6 है भाई, ओरिजिन से शुरू होंगी, y बराबर 4 है और z बराबर 6, y यहां लिखो dz और dy। अब इसका इंटीग्रल कर लो मेरे बच्चों, यही आंसर होगा, ठीक है। आइए 11/4 0 to 4, इसका इंटीग्रेशन हो गया z, limit लगाओगे तो 6 आएगा, y dy। बस भाई इसका इंटीग्रेशन z, limit रखोगे तो 6 आ जाएगा। अब इसका इंटीग्रेशन ये 11 मल्टीप्लाई 6/4, इसका integration y square upon 2, 0 to 4, 11 multiply 6/4, यहां रखोगे 4 4 जा 16 अपॉन 2। अब इस 4 2 जा 8 से ये कै बार हो गया 2 बार, 2 की मल्टीप्लाई इसमें बार है तो 11 मल्टीप्लाई बार है 132, यही आपका आंसर है। तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं आपको फिर वॉल्यूम बताता हूं, ठीक है। चलिए तो आप देखिए VolumeIntegral, VolumeIntegral तो मैं इसका फॉर्मूला कुछ ऐसा खास नहीं है, डायरेक्ट लिख रहा हूं और तुम्हें बता दूंगा क्या क्या होता है। ये देखिए वॉल्यूम में यहां v, ये ट्रिपल इंटीग्रल का काम कर रहा है, FR, ये FR continuous vector है, कैसा है, कंटिन्यूअस वेक्टर फंक्शन है, और ये dV, dV क्या है, वॉल्यूम है। इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं मेरे बच्चों, v केवल f vector dV। अगर लिमिट x y z में दे रखी हो तो इसको हम ट्रिपल इंटीग्रेशन में बदल देते हैं, f और dv की जगह पे होगा dz dy dx। ये कहानी है फॉर्मूला की। अब वर्किंग रूल देख लीजिए, कम से कम f given होगा। इफ अगर ये दे रखा है आपको f1i plus f2j plus f3k और dv बराबर क्या होगा, dz dy dx, तब आप कैसे निकालेंगे v f dv। तो f कहां है, ये यूं ही रहने दीजिए, f1i f2j f3k और dv की वैल्यू dz dy dx। अब इसमें i तो बाहर ले लीजिए ऐसे, v f1 dz dy dx, फिर j को बाहर ले लीजिए और ट्रिपल इंटीग्रल लगा दीजिए। जब आपने ये तीन किया है, वॉल्यूम का integral dz dy dx, तो ट्रिपल इंटीग्रल लगा दीजिए। तो यहां ट्रिपल इंटीग्रेशन f2 आएगा, यहां dz dy dx plus अब k triple integration f3 dz dy dx। बस इसी टाइप से मैं क्वेश्चन करूंगा। लिमिट आपको क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ही मालूम पड़ेगी, जैसा क्वेश्चन में कहेगा, ठीक है। और नेक्स्ट लेक्चर में टॉप मोस्ट क्वेश्चन सरफेस का भी और वॉल्यूम का भी कौन सा होगा वो भी बताऊंगा।
चलिए तो अब मैं एक क्वेश्चन लेता हूं। एवोल्यूट क्वेश्चन नंबर 1 वॉल्यूम का, evaluate triple integration V F dV where dV की जगह पर मैं dx dy dz लिखे देता हूं, चलो dv रहने दीजिए, dV where f equal xi yj zk and V is the region bounded by the surface, x equal 0 से लेकर x equal 2, y equal 0 से लेकर y equal 6 और z equal 4 से लेकर z equal x square. ये x square है, ये आपकी लिमिट दे रखी है। अब सॉल्यूशन देखिए, सॉल्यूशन में सबसे पहले मुझे f मालूम होना चाहिए, कहां है f, ये रहा xi yj zk, और dv तिरछों की लिमिट x y z में है तो ऐसे आएगा dx dy dz, तो dv बराबर क्या होगा dz dy dx। अब आपको क्या करना है, ट्रिपल इंटीग्रेशन, यही सेम इसकी जगह पर f है, ये रहा f dot dv, तो ट्रिपल इंटीग्रेशन लिमिट तो मैं बाद में लगाऊंगा, ये क्या है xi plus yj plus zk और यहां dz dy dx। अब इसको अलग अलग कर लेते हैं, तो यहां पहले i का कोफिशिएंट ले लीजिए, triple integration x dz dy dx। अब j का कोफिशिएंट ले लीजिए, ट्रिपल इंटीग्रेशन y, y की गुणा इसमें साथ में है, dz dy dx plus k triple integration z dz dy dx। अब तुम दोबारा समझिए, मैंने मल्टीप्लाई करी है, आई वाले एक तरफ रख लिया, ये रहा आई बाहर, जे वाला एक तरफ रख लिया, जे बाहर, के वाला। अब मैं इसका इंटीग्रल कर लूंगा फर्स्ट, ये सेकंड और ये थर्ड, और इसी में रख दूंगा। इसके इंटीग्रल में आई की मल्टीप्लाई करूंगा, इसके जो आंसर आएगा मेरे बच्चों जे की कर दूंगा, इसका जो आंसर आएगा थर्ड में के की कर दूंगा, वो इसका आंसर बन जाएगा। क्लियर हो गया? आइए तो सबसे पहले हम फर्स्ट लेते हैं, तो लिमिट देखिए, लिमिट कितनी है x की 0 से 2, y की लिमिट 0 से 6 और z की लिमिट 4 से लेकर x square, और यहां क्या है x dz dy dx। अब यहां केवल इस dz का इंटीग्रल होगा। सपोज करो z का इंटीग्रेशन ये हुआ और लिमिट कितनी है x square से 4, तो x square minus 4 हो गई। तो इसका इंटीग्रल करके लिमिट लगाएं तो ये आ रहा है। क्लियर? देखिए तो लिमिट 0 से 2, 0 से 6 x, इसका इंटीग्रल लिमिट चढ़ाएंगे तो कितना आएगा, z बराबर कहां है 4 से लेकर x square, तो ये आएगा x square minus 4, यहां dy और dx। चलिए x square से लेकर ये जो लिमिट है z की 4, यहां वेरिएबल नीचे लेंगे नहीं, नेगेटिव में आंसर आएगा, ऐसे लो और नहीं फिर नेगेटिव में आ जाएगा, लेकिन आंसर सेम आएगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब यहां आएगा 4 ऊपर और x नीचे, तो 4 माइनस एक्स कितना आएगा 4 माइनस एक्स, तो 4 माइनस कितना हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ये ऐसे है, और यहां dy और dx। मेरे बच्चों ये ध्यान रखना, अगर आप नीचे इसे ले लेंगे, यहां इंटीग्रल करने पे कम पावर आएगी, यहां ज्यादा, तो फिर नेगेटिव में आ जाता, बस इतना फर्क है। अगर आप कैसे भी ले लें बाद में फिर माइनस को हटा देते, इतना फर्क है बस। चलिए अब हमारे पास y के रेस्पेक्ट करेंगे, ये तो कांस्टेंट रहा, इसका इंटीग्रल होगा, तो लिमिट 0 से लेकर 2, ये तो कांस्टेंट है, इसकी अंदर मल्टीप्लाई कर दो 4x minus x cube, ये तो हमारा कांस्टेंट रहा, क्यों? क्योंकि मैं y के रेस्पेक्ट कर रहा हूं। Dy का इंटीग्रेशन हो गया मेरे बच्चों y, और लिमिट लगाओगे तो 6 आएगा इंटू dx। अब यहां 6 तो हो गया बाहर, इसका integration 4x square y2 minus x की पावर 4/4, लिमिट 0 से 2। यहां तक कोई परेशानी? चलिए आगे देखिए, 6 तो हमारे पास है ही, यहां रखोगे 2 तो 4, 4 जा 16, 16 के हाफ 8, यहां रखोगे 2 की पावर 4 16, 16 में 4 की डिवाइड करोगे 4, और यहां बचा 4, 4 6 जा 24। कहने का मतलब इस पार्ट का आंसर आ गया 24। अब इस पार्ट को लेके चलते हैं सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट में लिमिट तो यही रहेंगी सेम 0 to 6 और 0 से ले एक्स स्क्वायर से लेकर कितनी 4, यहां सिर्फ y आएगा, y dz dy dx। अब हमें फिर इसका इंटीग्रल करना है तो यही आंसर आएगा 4 माइनस एक्स स्क्वायर। तो चलिए आगे बढ़ लेते हैं, जगह थोड़ी है, 0 to 6 y और इस z की जगह पे हो गया 4 माइनस एक्स स्क्वायर, बाहर dy और dx। अब हमको ये तो कांस्टेंट है, केवल y की लिमिट है, तो y का इंटीग्रेशन करना है, तो 0 से 2 ये तो कांस्टेंट माना जाएगा, आप जानते हैं मैं y के रेस्पेक्ट कर रहा हूं इंटीग्रेशन मेरे बच्चों, तो y को छोड़ के सब कांस्टेंट होगा, तो ये कांस्टेंट है, इसका integration y square upon 2 limit 0 to 6 यहां रह गया dx। यहां 6 रखोगे तो 36 के आधे 18, 18 हो गया बाहर, 0 से लेकर 2, 4 माइनस एक्स स्क्वायर और dx। अब यहां 18, इसका इंटीग्रेशन हो गया 4x, इसका integration x square x cube upon 3 limit 0 से 2, 18 यहां रखोगे 8 माइनस 8 अपॉन 3, 8 या 24 16, 18 गुणा 16 बटे 6, 3 से कटेगा 6 बार और ये आ गया 96। क्लियर। आगे देखिए तीसरा पार्ट लेंगे, लिमिट यही रहेंगी 0 से 2, 0 से 6 और एक्स स्क्वायर से 4, यहां z dz dy और dx आ जाएगा। चलिए इंटीग्रेशन करते हैं तो 0 से 2, 0 से 6, इसका इंटीग्रेशन हो गया z square by 2, यहां एक्स स्क्वायर से लेकर 4 और यहां dy और dx। आगे बढ़िए 0 से 2, 0 से 6, यहां रखेंगे तो 4 आएगा, 4 चौक 16 बटे 2 माइनस यहां x रखेंगे तो x की घात 4 बटे 2, यहां आया dy और dx। फिर समझ लीजिए, पहले 4 रखेंगे, 4 चौक 16 बटे 2, माइनस रखेंगे तो x की घात 4 बटे 2, 2 तो हमारा बाहर आ जाएगा, 0 से 2, यहां बचा 16 minus x 4, this is constant, इसका इंटीग्रेशन हो गया y, limit लगाओगे तो 6 आएगा। आप जानते हैं ना मेरे बच्चों, इसका y हो जाएगा इंटीग्रेशन, लिमिट रखोगे तो यहां 6 आएगा, ये रहा 6 से ये कै बार कट गया 3 बार, इसका इंटीग्रेशन हुआ 16x minus इसका इंटीग्रेशन x की पावर 5 अपॉन 5, लिमिट 0 से 2, तो 3 यहां हो गया 32 माइनस 2 की पावर 5 32 अपॉन 5, 32 बाहर कॉमन 3 गुणा 32, यहां बचा 1 माइनस 1 अपॉन 5, 3 गुणा 32 गुणा 4 बटे 5, तो 4 दूनी 8, 8 दूनी 16 का 6, 8 या 24 और 1 25 बटे 5। फिर दोबारा समझ लीजिए, यहां हम रखेंगे 2 तो 16 दूनी 32 और 2 की घात 5, 2 दूनी 4 दूनी 8 दूनी 16 दूनी 32 बटे 5, 32 कॉमन ले लिया, 1 माइनस 1 अपॉन 5, 1 माइनस 1 अपॉन 5 तो 4 अपॉन 5, 4 तिया 12 आएगा यहां, 4 तिया 12, 12 दूनी 24, 12 दूनी 24 का 4 2, 12 तिया 36 और 2 38 बटे 5। तो मैं छोटा सा लिखे देता हूं, इसका आंसर यही कितना आएगा 384 अपॉन 5। आइए अब हमें जगह मिल गई आंसर दिखाने को, तो इसका आंसर हो गया मेरे बच्चों triple integration f dv equal, इसके आंसर में आई की मल्टीप्लाई करोगे तो 24i इसके आंसर में j की मल्टीप्लाई करोगे तो 96j और इसके आंसर में k की मल्टीप्लाई होगी 384/5k। तो यही आपका आंसर है। थोड़े बड़े बड़े क्वेश्चन है, लेकिन आप चार चार बार तीन तीन बार करेंगे तो सब हो जाएंगे। लेक्चर 3 में मैं आपको टॉप मोस्ट क्वेश्चन कौन कौन से देने वाला हूं जो हर राइटर की बुक में मिलेंगे और हर साल पेपर में आते हैं। उनमें से एक वॉल्यूम का क्वेश्चन तो 100% इंपॉर्टेंट है, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो लेक्चर 3 में आपको हम कौन कौन से क्वेश्चन देने वाले हैं वो देखिए। ये हमने Surface Integral का क्वेश्चन लिया है, हर राइटर की बुक में मिलेगा, लेकिन टफ क्वेश्चन है, लेकिन मैं आपको जरूर देने वाला हूं इसे। क्वेश्चन नंबर 2 ये सरफेस का है, क्योंकि सरफेस वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। सरफेस का ये क्वेश्चन भी हर राइटर की बुक में मिलेगा। और ये वॉल्यूम का क्वेश्चन है, सबसे टफ क्वेश्चन है। दो तीन ही क्वेश्चन थे, दोनों तीनों मैंने दे दिए। ये हमें वॉल्यूम का क्वेश्चन एफ दे रखा है, तो ये निकालना है और क्रॉस निकालना है, जबकि उसने हमें लिमिट दे रखी है 0 0 से लेकर 2x plus 2y plus z equal to 4। तो ये आप लेक्चर 3 में देखेंगे, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए।